नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम Escorts लिमिटेड के बारे में चर्चा करने वाले हैं। कंपनी के फंडामेंटल्स को समझेंगे और लास्ट में डिस्कस करेंगे कि इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बिजनेस के बारे में बात करें तो Escorts लिमिटेड इंडिया की लीडिंग इंजीनियरिंग कंपनीज है, इंजीनियरिंग इक्विपमेंट्स बनाने का कामकाज है और तीन सेगमेंट पर सबसे ज़्यादा फोकस आपको दिखाई पड़ता है। सबसे पहला है एग्री मशीनरी, दूसरा है कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट और तीसरा है रेलवे इक्विपमेंट डिवीजन। तो बेसिकली इंजीनियरिंग इक्विपमेंट बनाते हैं और उसका फोकस हमें इन तीन सेगमेंट पर ज्यादा दिखाई पड़ता है। रिसेंटली कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं, उस पर एक बार नजर डाल देते हैं। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स हम देखने वाले हैं। Revenue from operations year on year basis पे 60.8% बढ़ चुका है, बहुत ही अच्छी बात है, जो कि एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि पिछले साल का जो क्वार्टर था अच्छा नहीं गया था, सबको पता है। इसीलिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस देखना ज़्यादा बेहतर हो जाता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 9.1% की बढ़ोतरी है। मटेरियल कॉस्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 6.32% की बढ़ोतरी दिखाई पड़ती है, क्योंकि फिलहाल रॉ मटेरियल के प्राइसेस इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि ऑफकोर्स इंपैक्ट आपको पड़ता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर क्यू ऑन क्यू बेसिस में भी ऑलमोस्ट 3% की बढ़ोतरी है। मैन पावर कॉस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको गिरावट नजर आती है, अच्छी बात है। एबिटा के बारे में बात करें तो 88.8% की बढ़ोतरी है। अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के बारे में तो 5.5% की गिरावट। एबिटा मार्जिन के बारे में बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 2% की बढ़ोतरी दिखाई पड़ती है, लेकिन अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के बारे में तो 2% की गिरावट है एबिटा मार्जिन में, ये अच्छी बात नहीं है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो बढ़ रहा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ऑलमोस्ट 9.5% की गिरावट है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डबल हो गया है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट हमें दिखाई पड़ती है। ये तो हो गई क्वार्टर की बात। अगर हम फाइनेंशियल ईयर को कंपेयर करते हैं, एफ वाई ट्वेंटी को और एफ वाई ट्वेंटी वन को कंपेयर करते हैं तो आप देख पाएंगे अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। एफ वाई ट्वेंटी वन कितना ज़्यादा चैलेंजिंग रहा है हम सभी को पता है, इसके बावजूद कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस हमें 20.7% बढ़ता हुआ नजर आया है। मटेरियल कॉस्ट के बारे में बात करें तो 0.1% की गिरावट है। ये अभी फिलहाल इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता क्योंकि फिलहाल की सिचुएशन सभी को पता है, मटेरियल कॉस्ट बढ़ चुका है। मैन पावर कॉस्ट के बारे में बात करें तो गिरावट है। एबिटा 70% बढ़ चुका है। एबिटा मार्जिन भी 4.66% बढ़ चुका है, अच्छी बात है। लेकिन फिलहाल इस पर एक टेंशन बन रहा है कि रॉ मटेरियल के प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं तो इसका क्या इंपैक्ट हमें दिखाई पड़ सकता है। आगे आने वाले कुछ क्वार्टर में एबिटा मार्जिन पर हमें प्रेशर देखने को मिल सकता है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में बात करें तो 84% की बढ़ोतरी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी 84% की बढ़ोतरी। तो ओवरऑल बात करें तो कंपनी का बिजनेस अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आता है। रेवेन्यू स्प्लिट के बारे में बात करें तो EAM यानी कि Escorts का जो एग्रीकल्चर मशीनरी है, EC यानी कि कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट और RED यानी कि रेलवे इक्विपमेंट डिवीजन। तो आप देख पाएंगे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है एग्रीकल्चर से, 82% का रेवेन्यू वहीं से आता है, 11% का कंस्ट्रक्शन से और 7% का आता है रेलवे से।
अलग अलग सेगमेंट्स के बारे में बात करें, एफ वाई ट्वेंटी वन ने ई ए एम यानी कि एग्रीकल्चर सेगमेंट ने कैसा परफॉर्म किया है ये चेक करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि 82% की रेवेन्यू वहीं से आ रही है। तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, डोमेस्टिक आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 23.8% की बढ़ोतरी हमें दिखाई पड़ती है वॉल्यूम में। टोटल के बारे में बात करें तो 24.1% की बढ़ोतरी है, बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा सेल्स हमें अच्छा वॉल्यूम यहाँ पर दिखाई पड़ता है। मार्केट शेयर के बारे में बात करें ट्रैक्टर सेगमेंट में आप देख पाएंगे हमें यहाँ पर गिरावट दिखाई पड़ती है 28 बेसिस पॉइंट। बेसिस पॉइंट मतलब 28 बेसिस पॉइंट मतलब 0.28% की गिरावट आपको मार्केट शेयर में दिखाई पड़ती है। तो ठीक है, यहाँ पर एक नेगेटिव पॉइंट जरूर है, लेकिन कोई बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ती। रेवेन्यू के बारे में बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको 27.7% की ग्रोथ दिखाई पड़ती है, बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर एक रेशियो दिया गया है farm track is to power track sales, तो इनके दो मॉडल्स है, क्या रेशियो है 41 is to five fifty nine का, यानी कि 100 में से 41 फार्म ट्रैक है उसका सेल्स हो रहा है और 59 पावर ट्रैक है। ये भी आपको सेम दिखाई पड़ता है, पहले भी यही था। Ratio of less than 40 horse power is to more than 40 horse power plus ratio ये दिया गया है कि 40 जो हॉर्स पावर वाले कम के जितने ट्रैक्टर्स है वो कितने बिक रहे हैं और 40 हॉर्स पावर ज़्यादा वाले ट्रैक्टर कितने बिक रहे हैं। तो पहले आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे पहले forty nine is to five one का फिफ्टी वन का रेशियो था, जो कि फिलहाल आपको thirty eight is to sixty two का होता हुआ नजर आया है। तो हायर हॉर्स हॉर्स पावर वाले ट्रैक्टर्स ज़्यादा बिकते हुए नजर आते हैं। मार्जिन के बारे में बात करें तो मार्जिन आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आता है, शानदार बढ़ोतरी हमें यहां पर दिखाई पड़ती है। एबिटा मार्जिन 5.21% बढ़ चुका है, बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया रॉ मटेरियल के प्राइसेस अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, जिसके कारण फ्यूचर में 2-4 क्वार्टर तक आपको प्रेशर देखने को मिल सकता है। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन के बारे में बात करें तो 90% का है और आर ओ सी के बारे में बात करें तो शानदार 77.7% का है। ये पूरी कंपनी का नहीं है, ये सिर्फ सेगमेंट का आर ओ सी दिया गया है। नेक्स्ट सेगमेंट है ईसी कंस्ट्रक्शन वाला सेगमेंट, यहाँ पर कैसी सिचुएशन चल रही है वो भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर आपको वाई वाई बेसिस पे वॉल्यूम पे गिरावट नजर आती है 3.2% की। यहाँ पर बीएचएल के बारे में बात करें तो 15% की बढ़ोतरी है। जो लोडर्स होते हैं वहां पर आपको 15% की ग्रोथ देखने को मिल रही है रेवेन्यू में, वॉल्यूम में। अगर क्रेन के बारे में बात करें तो क्रेन में 8% की गिरावट है। कॉम्पैक्टर्स के बारे में बात करें तो 9.5% की बढ़ोतरी हमें दिखाई पड़ती है और एक अच्छी बात बनकर आती है। इंडस्ट्री के बारे में बात करें, प्रोडक्ट वाइज मार्केट शेयर आप देख पाएंगे सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर क्रेन में 38.2% का, बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर एक्चुअली आपको गिरावट नजर आती है वाई ओ वाई बेसिस पे, यहाँ पर 28 बेसिस पॉइंट की गिरावट है, 0.28%, कोई बड़ी टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन जानकारी होना जरूरी है। कॉम्पैक्टर में मार्केट शेयर के बारे में बात करें तो 7.5% का है। बीएचएल यानी कि जो लोडर होते हैं उसकी बात करें तो 1.4 परसेंट का दिखाई पड़ता है। तो Escorts के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कंस्ट्रक्शन में जो ईसी है वो सेगमेंट में इंपॉर्टेंट हो जाता है क्रेन, तो वहाँ पर परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है ये जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो जैसे कि मैंने कहा सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है क्रेन से 65 परसेंट का, बीएचएल से 16 परसेंट का, कॉम्पैक्टर से 8 परसेंट का और ट्रेडेड पर स्पेयर से हमें 11 परसेंट का रेवेन्यू दिखाई पड़ता है। मार्जिन के बारे में बात करें तो ये पूरे सेगमेंट का मार्जिन ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 3.6 परसेंट का मार्जिन दिखाई पड़ता है और वो भी आपको टू बेसिस पॉइंट्स नीचे जाता हुआ नजर आता है, तो बड़ी गिरावट नहीं है, वैसे भी मार्जिन यहाँ पर ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ता। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन के बारे में बात करें तो 35 परसेंट है। इस सेगमेंट का जो आरओसी हमें दिखाई पड़ता है वो 22.4 परसेंट का दिखाई पड़ा है। आरईडी के बारे में बात करें, जो इसका जो तीसरा सेगमेंट है वहां पर कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है उसके बारे में बार कर, बात कर लेते हैं। ऑर्डर बुक आप देख पाएंगे एग्जीक्यूशन टाइम सिक्स से एट मंथ्स का था, लेकिन हाईलाइट क्या है, इंडियन रेलवेज अभी भी फुल ऑपरेशंस नहीं कर रहे हैं। कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर कई प्रॉब्लम्स हमें दिखाई पड़ती है। रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो कन्वेंशनल से फोर्टी वन परसेंट है और एनपीडी से फिफ्टी नाइन परसेंट का एक पॉजिटिव बात बनकर आती है। मार्जिन के बारे में बात करें तो मार्जिन सिक्सटीन परसेंट का है, अच्छा मार्जिन है जो कि हमें नीचे जाता हुआ नजर आया 196 बेसिस पॉइंट, ऑलमोस्ट 2 परसेंट की गिरावट आपको मार्जिन में दिखाई पड़ती है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। मार्जिन में गिरावट होता है उसका मतलब क्या है, रॉ मटेरियल के प्राइसेस बढ़ गए होंगे, बिजनेस वो पास ऑन नहीं कर पा रहा है, तो ऑफकोर्स ये पॉजिटिव बात बनकर नहीं आती है। आरओसी के बारे में बात करें तो 38.3 परसेंट का आरओसी हमें दिखाई पड़ता है। Credit rating and debt profile के बारे में बात कर लेते हैं। आप देख पाएंगे साल दर साल हमें डेट कम होता हुआ नजर आया है। जनरली क्या होता है, ये जो ऑटो कंपनीज होती है कर्जा बहुत ही ज़्यादा होता है, कर्जा लेना पड़ता है काम करने के लिए, या फिर कोई भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है अपना प्लान खड़ा करना पड़ता है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी चाहिए, इसके लिए खर्चा करना पड़ता है, उसके लिए कर्जा लेना पड़ता है। तो शुरुआत में Escorts पर भी कर्जा था, आप टर्म लोन, कमर्शियल पेपर आप सब कुछ देख पाएंगे, बहुत ज़्यादा कर्जा था, लेकिन कंटिन्यूसली कर्जा हमें नीचे आता हुआ नजर आता है और करंटली जीरो डेट कंपनी दिखाई देती है, डेट फ्री कंपनी है, ये बहुत ही अच्छी बात बनकर आती है। क्रेडिट रेटिंग भी आप देख पाएंगे डबल ए की क्रेडिट रेटिंग हमें दिखाई पड़ रही है। तो ओवरऑल सिचुएशन आपको डेट प्रोफाइल में, क्रेडिट रेटिंग प्रोफाइल में Escorts की बहुत ही अच्छी दिखाई पड़ती है। सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करें तो 7.65% की सेल्स ग्रोथ हमें पिछले पांच सालों में दिखाई पड़ी, बहुत ही अच्छी बात है। बहुत ही स्ट्रांग नहीं है, लेकिन ऑफकोर्स फिलहाल जैसी सिचुएशन आपको ऑटो सेक्टर में पिछले चार पांच सालों से दिखाई पड़ी है उस हिसाब से फिर भी आपको रीजनेबल नंबर्स दिखाई पड़ते हैं। प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें तो पिछले पांच सालों में 45.4% का प्रॉफिट ग्रोथ है। इसका सीधा मतलब है कंपनी भले ही पांच साल में सेल्स नहीं बढ़ा पाई, लेकिन कंपनी ने अपने मार्जिन को इंप्रूव किया है। जैसे कि मैंने आपको बताया मार्जिन हमें पिछले साल के मुकाबले भी बहुत ही अच्छी तरीके से इंप्रूव होते हुए नजर आते हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। आरओई के बारे में बात करें तो ये पूरे कंपनी का आरओई है, हमने जो पहले देखा था वो सेगमेंट का था। पूरे कंपनी के बारे में बात करें तो फाइव ईयर का एवरेज आरओई 12.12% है, हेल्दी है।
आरओसी के बारे में बात करें तो 16.79 है, यह में ये भी हमें डिसेंट दिखाई पड़ता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 36.59%, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है, ये एक अच्छी बात है। लेकिन ट्रेंड आपको नीचे जाता हुआ नजर आता है, प्रमोटर होल्डिंग आपको कंटिन्यूअसली कम होती हुई नजर आती है। एफ I S की होल्डिंग के बारे में बात करें तो 25.95% की होल्डिंग है, बहुत ही अच्छी होल्डिंग है और आपको ये कंटिन्यूअसली बढ़ती हुई नजर आई है। टोटल डी I S के बारे में बात करें तो 18.16% की होल्डिंग जो कि आपको नीचे जाती हुई नजर आती है। अदर्स के बारे में बात करें तो 19.3% की होल्डिंग दिखाई पड़ती है। तो ओवरऑल अभी फिलहाल सिचुएशन जैसी चल रही है कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो मैनेजमेंट का क्या कहना है ये जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। मैनेजमेंट का कहना है कि ओवरऑल जो फिलहाल सिचुएशन चल रही है पहले की सिचुएशन के हिसाब से अलग चल रही है। जो कोविड का फर्स्ट वेव आया था रूरल एरिया पर उसका ज़्यादा इंपैक्ट हमें पड़ता हुआ नजर नहीं आया, जिसके कारण जो भी एग्रीकल्चर डिमांड है बढ़ती हुई नजर आई थी। Escorts, महिंद्रा एंड महिंद्रा, ये जो ट्रैक्टर वाले कंपनीज थे बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, लेकिन सेकेंड वेव में रूरल ज्योग्राफीज पर भी हमें इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आया और इनका जो कोर कस्टमर बेस है उन्हें भी अफेक्ट पड़ा है, जिसके कारण कंपनी के बिजनेस पे भी आपको ऑफकोर्स इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। लेकिन कंपनी का मैनेजमेंट बहुत ही पॉजिटिव दिखाई पड़ता है कि आगे आने वाले एक आध क्वार्टर में आपको सिचुएशन सुधरती हुई नजर आएगी। कंपनी का मानना है कि मानसून बहुत ही अच्छा आएगा ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जिसके कारण आपको अच्छी डिमांड देखने को मिलेगी। ये जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चल रहा है ये भी काफ़ी पॉजिटिव दिखाई देता है कंपनी को। और साथ ही साथ कंपनी का कहना है कि क्वार्टर फोर में हमें रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे देखने को मिले, बिजनेस परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिला, क्योंकि क्वार्टर वन क्वार्टर टू से आपको डिमांड बढ़ती हुई नजर आई थी और जो एवरेज मार्केट शेयर था पूरे साल में उसके मुकाबले क्वार्टर फोर में मार्केट शेयर भी आपको बेटर देखने को मिला है। तो कुछ ऐसी सिचुएशन आपको आगे आने वाले फाइनेंशियल ईयर में भी कंटिन्यू रहती हुई नजर आ सकती है। कॉन्फ्रेंस कॉल में जब पूछा गया कि रॉ मटेरियल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं उसको कैसे कंट्रोल किया जाएगा, तो कंपनी ने बताया कि नवंबर में ऑलरेडी हमने प्राइसेस बढ़ाए हैं, अप्रैल में भी बढ़ाए हैं और अगर ये प्राइसेस लगातार बढ़ते जाते हैं तो हम क्वार्टर टू में भी प्राइसेस बढ़ा सकते हैं ट्रैक्टर्स के, जिनके इनके जितने भी सारी चीज़ें ये मैन्युफैक्चर करते हैं उनका कॉस्ट भी हमें बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। ये इन्फ्लेशन के रिलेटेड एक काफ़ी चिंताजनक बात जताते हैं कि ये जो इन्फ्लेशन चल रहा है ये एक बड़ा वरी है, अगर ये कंटिन्यू रहता है तो ये पास ऑन करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो इन्फ्लेशन एक वरी हमें यहाँ पर दिखाई पड़ता है। बाकी कोविड नाइन्टीन रिलेटेड इश्यूज के बारे में बात करें तो ये वैक्सीनेशन को लेकर काफ़ी पॉजिटिव दिखाई पड़ते हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि इनके जो डीलर्स हैं कस्टमर से जब फ़ोन पर चर्चा करते हैं तो ये पता चल रहा है, उन्हें डेटा ये मिल रहा है कि करंटली जो सिचुएशन चल रही है लॉकडाउन की वजह से, उसके कारण दूसरी कहीं से भी आपको सर्विस नहीं मिल पा रही है, ट्रैक्टर्स नहीं मिल पा रहे हैं, ये जो रेंट पर लेते हैं कि एक दिन का काम है ट्रैक्टर आ जाए, ये भी फिलहाल होता हुआ नजर नहीं आता। तो कंपनी ये जो इन्फॉर्मेशन है उससे ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव चल रहे हैं कि जब भी लॉकडाउन थोड़ा सा भी ईज होगा तो इनके सेल्स की जो डिमांड है हमें बढ़ती हुई नजर आएगी। तो ओवरऑल अगर जिस्ट ले तो कंपनी पॉजिटिव दिखाई देती है। मैनेजमेंट जो है ये बता रहा है कि इन्फ्लेशन एक डेटा है जो कि हमें थोड़ा सा चिंताजनक दिखाई देता है। ये प्राइसेस जो कमोडिटी के लगातार बढ़ते जा रहे हैं इसके कारण टेंशन बन सकता है। ये बार बार हम इसे पास ऑन नहीं कर सकते, बार बार प्राइस बढ़ाया नहीं जा सकता। लेकिन ओवरऑल लॉकडाउन की बात करें तो इसके कारण ये थोड़े से पॉजिटिव दिखाई देते हैं। मानसून काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है, रूरल डिमांड भी आपको ओवरऑल अच्छी दिखाई पड़ती है दूसरे सेगमेंट के मुकाबले। तो यहाँ पर जो जिस्ट निकल कर आता है, यहाँ पर आपको न्यूट्रल से बुलिश जोन यहाँ पर दिखाई देता है। कंपनी का जो मैनेजमेंट है पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। स्टॉक के बारे में बात करें तो Escorts का लास्ट ट्रेड प्राइस है डबल वन सिक्स टू, जो कि zero point seven seven percent नीचे है। फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैप है, zero point six four percent का डिविडेंड यील्ड है, एटीन पॉइंट फाइव एट का इंडस्ट्री का पी है, जबकि Escorts का हमें सेवनटीन पॉइंट नाइन नाइन दिखाई पड़ता है। तो इंडस्ट्री के साथ ही चलता हुआ नजर आता है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में बात करें तो थ्री पॉइंट वन टू का प्राइस टू बुक रेशियो चलता हुआ नजर आता है। स्टॉक के चार्ट पर हम आ चुके हैं जहां पर हमें क्लियरली पता चलता है वीकनेस ही देखने को मिल रही है। फिलहाल यहां पर हमें डबल टॉप बनता हुआ नजर आया, उसके बाद हमें गिरावट नजर आती है और फिलहाल स्टॉक आपको बहुत ज़्यादा वीक दिखाई पड़ता है। सारे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, बार बार ऊपर जाने पर रेजिस्टेंस फेस करता है। बारह सौ का लेवल टच भी नहीं कर पा रहा, जब भी वहां पर पहुंचता है वापस आपको गिरावट नजर आती है। आरएसआई के बारे में बात करें तो forty seven point eight two का आरएसआई बनकर आता है। अगर इसके लॉन्ग टर्म चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा देखने को मिला है। कंपनी हमें ग्रो होती हुई नजर आई है। इसमें कई बार सिचुएशन खराब होती हुई नजर आई, स्टॉक में गिरावट भी आपको देखने को मिलती है। हज़ार रुपए के लेवल से एक बार स्टॉक आपको पाँच सौ रुपये तक भी आता हुआ नजर आया, लेकिन अच्छी बार हमें कम बैक भी देखने को मिल जाता है। कंपनी वापस परफॉर्म करती हुई नजर आती है और स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो फंडामेंटली स्पीकिंग मेरे हिसाब से कंपनी काफ़ी अच्छी है। मार्केट शेयर की जो पकड़ है बहुत ही अच्छी दिखाई पड़ती है। कंपनी पर कर्जा नहीं है, ये भी मेरे हिसाब से पॉजिटिव है। और फिलहाल आप देख पाएंगे कंटिन्यूसली सेल्स ग्रोथ आपको बढ़ता हुआ नजर नहीं आता, लेकिन उसके अलावा आपको प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ता हुआ नजर आता है। उसका सिंपल मतलब है पिछले पांच सालों में कंपनी ने अपना मार्जिन को सुधार लिया है, ये भी एक अच्छी बात है, मार्जिन सुधार लिया है। लेकिन एक नेगेटिव बात जो बनकर आती है इन्फ्लेशन। यहाँ पर इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, रॉ मटेरियल के प्राइसेस आपको बढ़ते हुए नजर आते हैं, तो वापस मार्जिन पर आपको इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आ सकता है। मार्जिन कम हो जाएंगे तो आपको वापस प्रॉफिटेबिलिटी पर ऑफकोर्स इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। ये एक नेगेटिव बात बनकर आती है। बाकी कंपनी ओवरऑल लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छी है। रूरल डिमांड काफी बढ़ती हुई नजर आ रही है।
एट लास्ट हमारा देश एग्रीकल्चरल देश है और ये स्टॉक भी रूरल थीम से जुड़ा हुआ नजर आता है, तो यहाँ पर आप नज़र बनाकर रख सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। मिड कैप कैटेगरी में ऑटो स्टॉक में एक अच्छा स्टॉक है जहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन जिन चीज़ों का आपको फिलहाल ध्यान रखना चाहिए, जो कि आपको कंटिन्यू वॉच रखनी चाहिए, सबसे पहला ये कि Escorts का तीन डिवीजन में सेगमेंट है, तीन सेगमेंट में कामकाज करते हैं, उसमें से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कहाँ से आता है? एग्रीकल्चर से। तो एग्रीकल्चर में क्या चल रहा है ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। एग्रीकल्चरल डिवीजन में परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है ये भी आपको देखना पड़ेगा। उसके अलावा फिलहाल जो करंट सिचुएशन में टेंशन जो दिखाई पड़ता है कोरोना वायरस का, और दूसरा हो गया इन्फ्लेशन, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखने के बाद आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा दिखाई पड़ता है और इसका जो सपोर्ट बनकर आता है, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बारे में बात करें तो वन थाउजेंड के आसपास इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। आप देख पाएंगे पहले स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई था यहीं पर था, तो टेक्निकली ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनकर आएगा। पहले भी इसी लेवल के आसपास सपोर्ट रेजिस्टेंस फेस किया था, फिर गिरावट देखने को मिली थी, तो यहाँ पर आप खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। इस प्रकार से अभी फिलहाल ज़्यादा ऊपर भी नहीं चल रहा है, आप में एक्यूमुलेशन करना चाहते हैं तो करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दूं, ये कोई शॉर्ट टर्म के लिए मैं आपको नहीं बता रहा, शॉर्ट टर्म के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा वीक चल रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स यहाँ पर नज़र बनाकर रख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.